आप सभी लोगों को बहुत बहुत नमस्कार। मैं यहाँ पर यही कहूँगा कि वे व्यक्ति बहुत ही महान होते हैं जो धर्म और राष्ट्र के लिए अपने प्राणों की आहुति देते हैं। हमारे देश में ऐसे बहुत से लोग हुए, लेकिन उसमें एक नाम अपने आप में अद्भुत है और हम सिख गुरुओं की शहादत को भूल नहीं सकते हैं। मैं कई बार कहता रहता हूँ कि जब मुगलों का अत्याचार अन्याय इस देश में बढ़ रहा था तो उनके खिलाफ सबसे ज़्यादा संघर्ष अगर किसी ने किया तो स्वाभाविक रूप से हमारे सिख गुरुओं ने किया। और आज मैं सिख गुरु गुरु गोविंद सिंह जी के बारे में बात बताना चाहता हूँ, जिन्होंने खालसा पंथ की स्थापना की। गुरु गोविंद सिंह जी चमकौर के किले में बैठकर अपने सभी सेवकों के साथ, अपने सभी सैनिकों के साथ मंत्रणा कर रहे थे। उससे कुछ समय पहले ही सरसा नदी पार करने के समय गुरु जी की माँ और उनके दो छोटे पुत्र फतेह सिंह और जोरावर सिंह बिछड़ जाते हैं। गुरु जी को चिंता थी कि आखिर ये गए तो गए कहाँ, दूसरे मार्ग पर चले गए। उसी समय गुरु जी का एक नौकर था, गंगू नौकर। वो गंगू नौकर को कुलना के वो माता जी और दोनों पुत्र मिलते हैं और वो धन के लालच में, पैसे के लालच में गद्दारी करता है और सरहिंद के सूबेदार वज़ीर खां को उसने पूरी बात बता दी कि यहाँ पर गुरु गोविंद सिंह के दोनों पुत्र और उनकी माँ हैं और इस तरीके से वज़ीर खां ने घेरा डाला और इस तरह से माताजी और स्वाभाविक रूप से दोनों बच्चों फतेह सिंह जोरावर सिंह को कहीं के गिरफ़्तार कर लेता है। बड़ी यातना दे दी गई करुणा के दोनों बच्चों को। छोटे से बच्चे हैं, सात साल, नौ साल की उम्र है सर उनकी। बड़ी यातना उसने दी, उसने कहा कि तुमको इस्लाम स्वीकार करना पड़ेगा। दोनों बच्चों ने अपने धर्म की जय का नारा लगाया है, छोटे से बच्चे हैं, लेकिन शेर हैं। उन्होंने अपने धर्म की तुलना के कहीं कहीं नारा लगाया है। उन्होंने कहा किसी भी कीमत पर हम मर जाएँगे, लेकिन इस्लाम को स्वीकार नहीं करेंगे। इस प्रकार से आपको मालूम होना चाहिए कि जो इस वज़ीर खाने इस तरीके से उन दोनों बालकों को दीवार में ज़िंदा चुनवा दिया, दीवार में ज़िंदा उनको चुनवा दिया जाता है। इस घटना को देखने के पश्चात गुरु गोविंद सिंह की माँ नहीं सहन कर पाई और उनकी भी मृत्यु हो जाती है। यह खबर दूत लोगों ने जब गुरु गोविंद सिंह को चमकौर में सुनाया तो गुरु गोविंद सिंह उछल गए, खुशी के मारे नाचने लग गए और उन्होंने कहा कि यह तो बड़ी खुशी की बात है कि मेरे दोनों पुत्र धर्म और राष्ट्र के लिए काम आ जाते हैं, धर्म और राष्ट्र के लिए कहीं कहीं शहीद हो गए, वो तो धर्म विजयी हैं। दूतों से कहा क्यों रोते हो, ये तो खुशी का अवसर है। इस प्रकार से गुरु गोविंद सिंह के आप कहीं कहीं संघर्ष को समझने का प्रयास किए कि जो दो अपने पुत्र गंवा चुके हैं वो उनके अंदर कितना बड़ा संघर्ष का मादा है, कितने बड़े राष्ट्र और धर्म की रक्षा करने का उनके अंदर एक जुनून है।
और चमकौर की लड़ाई सर होती है। ये लोग सभी जो है चमकौर के किले में थे। चारों तरफ से वजीर खाने एक प्रकार से उनको घेर लिया और घेरने के पश्चात बहुत लंबा संघर्ष चलता है। मैं ये कहना चाहता हूं, गुरु गोविंद सिंह तो चमकौर से निकल गए, लेकिन उनके जो दो बड़े पुत्र थे जिनका नाम अजीत सिंह और जुझार सिंह था, वो 40 अपने सैनिकों के साथ मुगलों की फौज से टकराते हैं। बड़ा लंबा संघर्ष होता है और अंततः संघर्ष के पश्चात ये दोनों कहीं ना कहीं गुरु गोविंद सिंह के जो बड़े पुत्र थे, जिनका नाम मैंने अजीत सिंह जुझार सिंह बताया, वो भी शहीद हो जाते हैं। गुरु गोविंद सिंह को यह बात मालूम पड़ी, लेकिन गुरु गोविंद सिंह निराश नहीं हुए। आप इस बात को ध्यान रखिए सर कि सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह ने अपने चार पुत्रों की इस धर्म और राष्ट्र की रक्षा करते हुए कहीं न कहीं आहुति दे दी है। मैं यह कहना चाहता हूं कि इस प्रकार से गुरु गोविंद सिंह के त्याग को, गुरु गोविंद सिंह की शहादत को, उनके बलिदान को यह राष्ट्र जब तक रहेगा तब तक याद करेगा। मैं यही कहूंगा कि गुरु गोविंद सिंह जी हमारे लिए फरिश्ता के समान है कि मुगलों से उन्होंने जीवन पर्यंत संघर्ष किया और संघर्ष करते हुए मुगलों को पंजाब में किसी भी प्रकार से एक तरह से कह सकते हैं कि उनको अपना डेरा स्थापित करने का मौका तक नहीं दिया। गुरु गोविंद सिंह हमारे राष्ट्र के लिए, हमारे धर्म के लिए एक प्रकार से फरिश्ता हैं। मैं इन्हीं शब्दों के साथ अपने को रोकूंगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।